Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम लड्डू गोपाल जी के लिए इस तरह की ड्रेस बनाने वाले हैं। ये हमने सिलाई की हेल्प से बनाई है। ये देखिए, ये पूरा कवर है। ये हमने चार नंबर के कान्हा जी को भी पहनाई हुई है। वीडियो में मैंने सभी साइज़ के लिए मेजरमेंट बताया हुआ, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बहुत आसानी से आप इसे बना लेंगे। और ये देखिए, इसे हमने किस तरह से पहनाया है। यहाँ पे ये इस तरह से चिट चट भरने की हेल्प से खुलेगी, ये पूरी हमारी सामने आ गई ड्रेस। ये देखिए, ये इस तरह से है ड्रेस। इसे बहुत आसानी से हम बना लेंगे। यहाँ नीचे की साइड से बुनना स्टार्ट करेंगे और एक ही बार में हम इसे पूरा बुन के कंप्लीट कर देंगे। तो ये रहा इसका देखिए मेजरमेंट चार्ट। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहाँ पर भी फॉलो करिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है amritifashionvilla फिफ्टी, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं हमने ब्यूटीफुल सी ड्रेस ये कैसे बनाई है कान्हा जी के लिए। ये देखिए, हमने यहाँ पे ये दो कलर में ऊन लिया है, साथ में हमने यहाँ पे ये दस नंबर में सिलाई ली हुई है। ये देखें, ये हमारी दस नंबर की है, फोकस नहीं कर रहा है, ये ये किया। ये देखिए, दस नंबर में हमने सिलाई ली है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। हम येलो कलर से फंदे डालेंगे और बहुत ही सिंपल और आसान सा तरीका मैं आपको बताऊंगी। ये देखिए, यहाँ से इस तरह से अपनी सिलाई को ऊन के ऊपर रखना है और रखने के बाद यहाँ से ये हमने इस तरह से किया, इसे इसके ऊपर लपेटेंगे, यहाँ से निकाल देंगे। ये हमारा एक फंदा आया। किस तरह से मैंने डाला फिर से देखिए, ये उंगली पे लपेट के यहाँ से हमने इस तरह से किया, यहाँ ऐसे हुआ, फिर ये हमने गिरा दिया, दो फंदा हुआ। ये देखिए, ये हमारा तीन फंदा हो गया, ये हमारा चार फंदा हो गया, ये पांच, ये छः और ये सात। हमने यहाँ पे सात फंदे से इसकी स्टार्टिंग करनी है। तो ये देखिए, हमने यहाँ पे सात फंदा डाल दिया है। तो अगर आप देखेंगे, देखिए तीन फंदा इधर कर दें और तीन फंदा इधर, बराबर बराबर दोनों साइड अगर आप छोड़ते हैं तो बीच में हमारा एक फंदा बच जाता है। ये जो हमारा एक फंदा बच रहा है, इसी पे हमें नेट बनानी है। तो देखिए, यहाँ से हम तीन फंदे को उल्टा उल्टा बुनेंगे। ये इस तरह से हमने एक फंदा उल्टा बुना, ये हमने अपना यहाँ पे दूसरा फंदा उल्टा बुना और ये हमने अपना तीसरा फंदा उल्टा बुन लिया। अब यहाँ चौथे फंदे पे हमने नेट बनानी है। किस तरह से नेट बनाते हैं, यहाँ से ऐसे डालेंगे, ये हमारा इस तरह से आया और ये हमारा बन गया। ये देखिए हमारा नेट बना। अब इसके बाद वाले फंदे पे भी हमें बनाना है, तब हमारी जो नेट है एकदम सेंटर से आएगी। ये देखिए, इस तरह से हमने कर लिया। अब लास्ट में यहाँ पे हमारे पास दो फंदा बचेगा, इसे हम उल्टा उल्टा बुन देंगे। ये देखें, ये हमारी एक सिलाई यहाँ पे कंप्लीट हो गई। अब दूसरी सिलाई हमें किस तरह से बुननी है, एकदम प्लेन हम बुनेंगे, कोई चेंज नहीं होगा। ये देखें, ये इस तरह से बुन देंगे दूसरी सिलाई एकदम प्लेन, सभी फंदों को उल्टा उल्टा।
बहुत ही सिंपल और आसान सा तरीका, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, आप बहुत आसानी से इसे बना लेंगे। ये देखें, ये इस तरह से हम सभी फंदों को यहाँ पे उल्टा उल्टा बुन देंगे। ये हमारी दूसरी सिलाई कंप्लीट हो गई। पीछे की साइड हमें कुछ नहीं करना है, सिर्फ उल्टा उल्टा बुन देना है। अब फिर हम यहाँ सीधी साइड आ गए हैं। तो देखिए पहली बार हमने तीन फंदा बुन के नेट बनाई थी। अब इसके बाद हमारा एक एक फंदा बढ़ता चला जाएगा। देखिए अब सिर्फ हम सीधी साइड आए हैं तो हम तीन की जगह इस बार यहाँ पे चार फंदा उल्टा उल्टा बुनेंगे। ये देखें, और उसके बाद हम अपनी नेट बना लेंगे। ये इस तरह से हमने यहाँ पे नेट बना ली। फिर इस तरह से आगे करेंगे इसे और यहाँ पे हम एक और नेट बनाएंगे। ये हमने बना ली। फिर हमने इसे आगे करना है और बचे हुए तीन फंदे को हम उल्टा उल्टा बुन देंगे। ये हमने बुन दिया। अब इसके बाद वाली सिलाई भी हमें प्लेन उल्टी उल्टी ही बुननी है। ये देखें, ये इस तरह से हमने डाला है यहाँ पे और सभी फंदे को यहाँ हम उल्टा उल्टा बुनेंगे, कोई चेंज नहीं होगा गाइस। उल्टी साइड में हमें ऐसे ही प्लेन उल्टा उल्टा बुन देना है। बस सीधी साइड से हमें नेट बनाना है और हर एक नेट के बाद हमारे फंदे बढ़ते चले जाएंगे। ये देखिए इस तरह से सीधी सिलाई में हमारे दो फंदे इंक्रीज हो रहे हैं, इसीलिए हमारा एक एक फंदा आगे से एक्स्ट्रा आ रहा है। ये देखें, ये इस तरह से हम बुन लेंगे यहाँ तक। अब फिर हम यहाँ पे सीधी साइड आएंगे और सीधी साइड फिर हमें वही चीज करनी है। पहली बारी में हमने तीन फंदा बुना था, फिर हमने चार फंदा बुना, फिर हम सीधी साइड आ गए हैं। तो इस बार हम यहाँ पे पांच फंदे बुनेंगे। देखिए मैंने दो फंदा बुन लिया, ये हमारा तीसरा, ये चौथा और ये हमारा लास्ट पांचवा फंदा हो गया। पांच फंदा हमने बुन दिया। फिर यहाँ पे इस तरह से डालेंगे, ये हमने इस तरह से नेट बना ली, फिर फ्रंट पे ले आएंगे और ये हमने नेट बना ली। फिर हमें इसे ऐसे फ्रंट पे ले आना है और बचे हुए सभी फंदे को यहाँ पे हम उल्टा उल्टा बुन के कंप्लीट करेंगे। बहुत ही आसान सा तरीका है गाइस, बहुत आसानी से आप इसे बनाएंगे। ये देखिए हमने कर लिया। फिर हम उल्टी वाली सिलाई यहाँ पे उल्टा उल्टा बुनेंगे। चलिए बुन लेती हूँ, फिर आगे आपको दिखाती हूँ कि क्या करना है। ये देखिए फिर हम यहाँ पे सीधी साइड आ गए हैं। अब देखिए बीच में ये हमारी ये सेंटर से इस तरह से एक चोटी आएगी, इसके अगल बगल इस तरह से नेट आएगी। अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले हमने तीन फंदा बुना था, फिर हमने चार बुना, फिर हमने पांच फंदा बुन लिया। अब इस बार हम छह फंदा बुनेंगे। ऐसे ही करके हमें इसे लंबा करना है। आप जितना लंबा चाहें इसे कर सकते हैं। ये ऐसे ही हमारा लंबा होता चला जाएगा। देखिए दो फंदा हमने बुना, ये तीसरा हो गया, ये चौथा हो गया, ये पांचवा हो गया और ये लास्ट छठा फंदा। हमने यहाँ पे देखें छह फंदा बुन दिया है। और फिर से हम यहाँ पे ये अपनी नेट पे नेट डाल देंगे और फिर हम फ्रंट पे करेंगे और यहाँ से हमें नेट बना देनी है। ये देखिए हमने बना दी। फिर हमें इसे आगे करके बचे हुए सभी फंदों को उल्टा उल्टा बुन देना है। ये देखें ये इस तरह से हम इसे बुनेंगे। ऐसे ही हमें इसे लंबा कर लेना है। आगे वाली सिलाई आपकी जब भी आएगी तो यहाँ से आपका एक एक फंदा बढ़ता चला जाएगा। तो चलिए मैं यहाँ से इसे लंबा कर लेती हूँ। पीछे हमें प्लेन ही बुनना है, थोड़ा लंबा करके फिर आगे आपको बताऊंगी कि क्या करना है।
ये देखिए हमने यहाँ पे सेम तरीके से बुनते हुए इसे इतना लंबा कर लिया है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो ये देखिए हमने यहाँ पे इसे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, बीस यहाँ पे लाइनें आई हैं, मतलब हमने चालीस सिलाइयाँ बुनी हैं। जब हम दो सिलाई बुनते हैं तो ये हमारी एक लाइन उभर के आती है। अब यहाँ पे हमें देखें कोई फंदे बीच में हमें नेट नहीं डालनी है, पूरा हम उल्टा उल्टा बुन देंगे। इस तरह से पूरी हम सिलाई यहाँ पे उल्टी उल्टी निकालेंगे। ये देखें ऐसे करके हमें उल्टा उल्टा ही बुनना है, ऐसे करके। और यहाँ बीच में हमें नेट पे कोई नेट नहीं बनानी है, सभी फंदों को यहाँ उल्टा उल्टा बुन लेंगे और इसके बाद वाली भी सिलाई चलिए बुन लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे दो सिलाइयाँ बुन दी। अब यहाँ पे जितने भी फंदे हैं उन्हें हम तीन पार्ट में डिवाइड करेंगे। तो तीन पार्ट में डिवाइड करने के लिए हमें क्या करना होगा, ये देखिए यहाँ से हमें फंदों को इस तरह से गिनना होगा। तीन फंदे हम एक साथ गिनेंगे। देखिए ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह। सोलह आ रहे हैं, एक फंदा हमारा एक्स्ट्रा आ रहा है, मतलब कि हम सोलह सोलह फंदे तीन जगह कर लेंगे, इसमें हमारा एक फंदा एक्स्ट्रा आ रहा है, तो वही एक फंदा हम एडजस्ट करेंगे। अब देखिए हमें किस तरह से वो एक फंदा एडजस्ट करना है। ये हम यहाँ से बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह। सोलह फंदा तो हमने यहाँ पे बुन लिया। देखें एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठ का सोलह, सोलह तो हमने बुन लिया। और जो हमें एक फंदा एडजस्ट करना था वो हम इधर से एक फंदा बुन लेंगे। इधर हमारा सत्रह फंदा हो गया है, इधर भी हमें सत्रह फंदा ही करना है। बीच के बचे हुए फंदे को हम घटाएंगे तो बीच से जब हम सोलह की जगह पे पंद्रह फंदा घटा लेंगे तो उधर भी हमारा बच जाएगा सोलह फंदा। तो देखिए इस तरह से हम घटाएंगे, ये हमारा एक फंदा घट गया। फिर देखिए इसे भी हम इसमें लेंगे, ये हमारा दो फंदा घट गया। फिर इसे भी हम यहाँ पे इसमें लेंगे, ये हमारा तीन फंदा घट गया। फिर इसे भी हम इसी सिलाई में ले लेंगे, ये हमारा चार फंदा घट गया। फिर देखें इसे भी इसी सिलाई में ले लेना है, पांच फंदा घट गया, ये हमारा छह फंदा घट गया, ये हमारा सात फंदा घट गया, ये हमारा आठ फंदा घट गया, ये नौ फंदा घट गया, ये दस फंदा हमारा घट गया। ये देखें, ये हमारा ग्यारहवां फंदा है जो घट गया। ये हमारा बारहवां फंदा है, ये देखिए बारह घट गया। ये हमारा तेरह घट गया, ये हमारा चौदह घट गया और ये लास्ट हमारा पंद्रह फंदा घट गया। यहाँ सोलह की जगह हम पंद्रह फंदा घटाएंगे क्योंकि एक फंदा हमें इधर के लिए बचाना है। तो देखिए यहाँ पे हमारा एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ आठ सोलह हो गया और ये एक सत्रह, सत्रह फंदा हमारा इधर हो गया और सत्रह इधर। इन सभी फंदों को हम यहाँ पे अब उल्टा उल्टा बुन लेंगे, ये इस तरह से। इसी तरह से आपको भी डिवाइड करना है, चाहे आप किसी भी साइज के लिए बना रहे हो, आपको तीन भाग में डिवाइड कर लेना है उसे। ये देखिए यहाँ पे सभी फंदों को मैं उल्टा उल्टा बुनूंगी। तो चलिए बुन लेती हूँ जल्दी जल्दी से इसे। और ये देखिए ये हमारा अब इस तरह से दो पार्ट में हो गया है। ये हमारा अलग से बुना बुना जाएगा और ये अलग से। देखिए दोनों अलग हो गया है हमारा। तो ये दोनों हमारे फ्रंट के पल्ले हैं। ये इस तरह से हम इसे बुनेंगे। ये पूरी सिलाई पहले हम उल्टी उल्टी बुनेंगे। ये देखिए बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से आप ये ड्रेस बना सकते हैं कान्हा जी के लिए और बहुत ही खूबसूरत लगती है। ये देखिए ये इस तरह से हमारा हो गया है। ये कैप आ जाएगी यहाँ से और ये हमारे पल्ले आएंगे दोनों आगे से। तो अब इसे हमें कैसे बुनना है, यहाँ पे थोड़ा सा हमारा चेंज होगा। ये देखिए हमें किस तरह से बुनना है। यहाँ इसे हम तीन तीन फंदा करके बुनेंगे, नीचे से चौड़ा करेंगे और ऊपर से हमारा पतला रहेगा। ये देखें ये इस तरह से एक दो तीन, ऊपर से हमें तीन फंदा यहाँ पे छोड़ना है। ये वाली सिलाई आप भूल जाइए, सिर्फ ये वाली सिलाई हम बुनेंगे। यहाँ से जितने भी फंदे हों आपका तीन तीन का हम उसे गैप चले जाएंगे। मैं बता रही हूँ किस तरह से, अभी मैं जब इसे बुनूंगी पूरा तब आपको समझ में आएगा। ये इस तरह से हम बुनते चले जाएंगे। एकदम सिंपल और आसान तरीके से आप ये ड्रेस बना सकते हैं कान्हा जी के लिए और बहुत ही खूबसूरत लगती है। मैंने एकदम डिफरेंट और न्यू डिजाइन आपको बताया हुआ है। ये देखें इस तरह से यहाँ आ गए। अब यहाँ पे हमारे पास ये तीन फंदे बचे हुए हैं, हमें इसे छोड़ देना है और यहाँ से हम इसे ऐसे बैक पे लेके आएंगे। ये देखें यहाँ हम इसे अब इस तरह से बुनेंगे। ये वाली सिलाई हम पूरी इसी तरह से सभी फंदों को उल्टा उल्टा बुन देंगे। तो चलिए मैं यहाँ पे बुन देती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी क्या करना है। देखिए हमने यहाँ पे पूरी सिलाई उल्टी उल्टी बुन दी है। यहाँ से अभी हमने तीन फंदा डिवाइड किया है, अब हमारा छह फंदा छूटेगा। ये देखिए ऐसे ही हमें तीन तीन फंदा करके छोड़ते चले जाना है। तो ये नीचे की साइड से चौड़ा हो जाएगा और ऊपर की साइड से हमारा पतला होगा। ये इस तरह से हम बुनेंगे। बहुत सिंपल तरीका है गाइस, बहुत ही सिंपल और आसान सा तरीका है। ये देखिए ऐसे बुनते हुए हम ऊपर तक आएंगे। अभी यहाँ पे हमारा चार फंदा बचा हुआ है। ये देखिए, पिछली बार हमने तीन फंदा छोड़ा था, इस बार हमने तीन फंदा और छोड़ दिया। किसी भी साइज में आप बना रहे हो आपको यही पैटर्न फॉलो करना है, इसी तरह से आपको करना है सभी साइजेस में। ये देखें, यहाँ से हम इस तरह से करेंगे ऐसे। अब सभी फंदों को यहाँ हमें उल्टा उल्टा बुन देना है। ये देखिए, ये इस तरह से सभी फंदों को उल्टा उल्टा बुन देंगे। इस साइड हमारा कोई चेंज नहीं होगा। फिर जब हम टर्न करेंगे इसे और इस साइड फिर हमें वही चीज़ करनी है। इस बार हम छः के साथ तीन और फंदे छोड़ देंगे तो हमारा टोटल नौ फंदा होगा। ऐसे ही ये तीन तीन करके बढ़ता चला जाएगा। ये देखें, ये इस तरह से, ये देखिए, ये तीन तीन और तीन हमने और छोड़ दिया और हम इसे इधर लेके आ जाएंगे और यहाँ से हम इसे बुन देंगे। ये इस तरह से ये हमारा अब नीचे की साइड से चौड़ा हो रहा है और ये ऊपर की साइड से पतला रहेगा। ये इस तरह से हमें करना है। ये हमने कर लिया। फिर हम यहाँ फ्रंट पे आएंगे और यहाँ से हमें फिर से वही सेम चीज करनी है। ये देखें, अब हमारा नौ की जगह पे बारह फंदा होगा, तीन फंदा और हम छोड़ेंगे। ये इस तरह से देखिए, यहाँ पे तीन तीन तीन, फिर तीन छोड़ देते हैं। अब इस बार हमारे पास पांच फंदे यहाँ पे बचे हुए हैं। ये इस तरह से हम करेंगे और यहाँ पे हमारे पास जो भी फंदे अब बचे हुए हैं इन सभी को हमें अब एक साथ बुन देना है। अब देखिए, हमें यहाँ पे नहीं छोड़ना है क्योंकि हम फिर तीन छोड़ेंगे तो यहाँ पे सिर्फ हमारा दो फंदा रह जाएगा। अगर यहाँ हमारा छह फंदा रहता तो हम एक बार और कर लेते, बट नहीं है। अब हमें क्या करना है, यहाँ से और यहाँ तक सभी फंदों को यहाँ हम उल्टा उल्टा बुन देंगे। ये देखें, ये वाली सिलाई भी हम पूरी उल्टी उल्टी बुनेंगे और इसके बाद वाली सिलाई भी हम पूरी उल्टी उल्टी बुनेंगे। ये देखिए, ये इस तरह से। तो चलिए मैं बुन लेती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए, हमने यहाँ पे दो सिलाइयां उल्टी उल्टी बुन दी हैं। अब ये हमारा एक पैटर्न यहाँ से देखिए यहाँ तक का तैयार हो गया है। इसे हम एक पैटर्न बोलेंगे। एक पैटर्न मैं इसलिए बता दे रही हूँ जिससे मैं आगे जो भी बनाऊँ आपको बता पाऊँ और समझा पाऊँ हमने कितना बनाया है। ये जहाँ से हमने तीन तीन का करके बढ़ाना स्टार्ट किया है, इस तरह से ये वी शेप में यहाँ से यहाँ तक बना है। ये हमारा एक पैटर्न रेडी हो गया। अब फिर हम सेम तरीके से बनाएंगे। ये देखें, यहाँ से फिर से हमें अब वही चीज करनी है। ऊपर से हम तीन फंदा छोड़ते हुए फिर उसे हम नीचे तक लेके आ जाएंगे। देखिए, इस तरह से मैं बुनूंगी। एकदम सिंपल और आसान सा तरीका है गाइस, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है आपको, बहुत आसानी से आप इसे बना सकते हैं। ये देखें, ये इस तरह से हमें बुनते हुए फिर ऊपर तक आना है और फिर यहाँ से हम टर्न कर लेंगे इसे। ये देखें, ये हमारा तीन फंदा यहाँ पे बचा हुआ है। फिर हम यहाँ से इस तरह से ऐसे टर्न करेंगे और टर्न करने के बाद बुन लेंगे। तो चलिए मैं यहाँ पे इसे इसी तरह से लंबा कर लेती हूँ और सेम जैसे हमने इधर से बनाया है वैसे हमारा इधर से भी बनेगा। आपको ध्यान ये देना है कि जो हम तीन फंदा ये छोड़ रहे हैं वो यहाँ ऊपर की साइड छोड़ रहे हैं। तो आपको क्या करना है, यहाँ से ऊन लगाएं और यहाँ से आप यहाँ तक आएं। चलिए मैं इतना कंप्लीट करती हूँ, फिर ये आपको बता दूंगी कैसे ऊन लगाना है और कहाँ से करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे इसे इतना कंप्लीट कर लिया। यहाँ पे हमने टोटल चार पैटर्न बनाए हैं, एक मैंने आपके सामने ही बनाया, उसके बाद मैंने तीन और बना लिया है। ये देखिए जितने भी पैटर्न आपके बनेंगे यहाँ पे देखिए उतनी ही लाइंस आएंगी, एक दो तीन और ये चार, हमारी चार लाइंस आ गई हैं। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, इसे घटा देना है। सभी फंदों को हम यहाँ पे घटा लेंगे। इस तरह से देखें दो फंदे को हम एक साथ बुनेंगे, फिर यहाँ से हमें ले लेना है और दो फंदे को हमें एक साथ बुनना है। इस तरह से हम इसे घटाएंगे यहाँ पे सभी फंदों को। ये देखिए इस तरह से दो फंदे को एक साथ हम बुन रहे हैं ऐसे करके, ये इस तरह से। तो चलिए मैं यहाँ पे सभी फंदों को घटा लेती हूँ। लास्ट में हमारे पास एक फंदा बचेगा तो मैं आपको बताऊंगी कि नॉट कैसे लगानी है। ये देखिए यहाँ लास्ट में हमारे पास एक फंदा बचा है, हम इसे इस तरह से थोड़ा सा लंबा करेंगे और लंबा करने के बाद यहाँ से इसे निकाल के और नॉट लगा के यहाँ से कट कर देंगे। ये हमारी यहाँ पे नॉट आ गई है। ये देखिए यहाँ पे हमें बहुत पास से नहीं कट करना है, ये इस तरह से आएगा। ये देखिए यहाँ पे ये ऐसे करके आएगा, ये हमारी कैप आ जाएगी। ये हमारा एक साइड का हिस्सा बन गया है। अब इधर का हमें कैसे बनाना है, देखिए यहाँ पे हम सबसे पहले इस तरह से इसे ये एक सिलाई पूरी हम प्लेन बुनेंगे उल्टा उल्टा। तो मैं आपको बताती हूँ कि कैसे हमें यहाँ पे अपना ऊन लगाना है। ये देखिए ये हम यहाँ से अपना ऊन लेंगे इस तरह से और ये यहाँ से हम लगाएंगे इसे। ये इस तरह से हमने लगाया। लगाने के बाद देखिए इस तरह से हमने बुना। फिर यहाँ पे हम अपना मेन वाला लेके और इस तरह से बुनते जाएंगे और इसे हमें यहाँ पे ऐसे फंसाते जाना है। ये इस तरह से, ये देखें ये ऐसे करके हम यहाँ पूरी सिलाई उल्टी उल्टी बुनेंगे। चलिए बुन लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे ये एक सिलाई उल्टी उल्टी बुन दी। अब इस सिलाई से हम अपना पैटर्न स्टार्ट कर लेंगे। ये देखें यहाँ पे हम इस तरह से बुनते हुए आएंगे, ये इस तरह से ऊपर तक हमें आना है बुनते हुए। ऊपर से हम तीन फंदा छोड़ेंगे। और आप में से काफ़ी सारे लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक किया करें और चैनल को भी सब्सक्राइब किया करें। ये देखें ये इस तरह से हम ऊपर तक आएंगे। ऊपर हमें तीन फंदे छोड़ने हैं। ये हमने तीन फंदा छोड़ दिया। फिर हम इसे यहाँ पे करेंगे और इधर से देखें इस तरह से बुन देंगे सभी फंदे को। इस तरह से हम इधर भी अपना पूरा चार पैटर्न बनाएंगे। तो चलिए बना के इसे मैं घटा लेती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि क्या करना है और किस साइज में आपको कितने फंदे डालने हैं, सब कुछ हम देखेंगे। तो चलिए हम इसे कंप्लीट कर देते हैं, फिर आगे देखेंगे क्या करना है।
ये देखिए हमने यहाँ पे इसे कंप्लीट कर दिया। अब आप चाहें तो इसे यहीं पे छोड़ सकते हैं। ये देखिए ये इस तरह से आ जाएगा, ये ऐसे करके बंद होगा। पीछे का हिस्सा हमारा थोड़ा सा बड़ा आता है, आगे का थोड़ा सा छोटा आता है और ये यहाँ पे ऐसी जॉइंट हमारी कैप आ जाएगी। देखिए बहुत ही खूबसूरत लगता है। अब मैं आपको यहाँ पे सभी साइज के लिए मेजरमेंट बता देती हूँ। सबसे पहले तो मैंने ये बनाया है चार नंबर के कान्हा जी के लिए। तो देखिए चार नंबर के कान्हा जी के लिए मैंने यहाँ पे स्टार्टिंग की थी सात फंदे से। सात फंदे से स्टार्ट किया था, तीन फंदा इस साइड छोड़ के, तीन फंदा इस साइड छोड़ के, उसके मैंने ये अपना चेन बनाया था। तीन फंदा आप छोड़ें, उसके बाद चेन बना लें, इस तरह से हमने किया था। तो देखिए जीरो साइज में हमें पांच फंदा डालना है, एक नंबर और दो नंबर में भी। जीरो एक दो नंबर में पांच फंदा डाल लेना है, तीन और चार में सात सात फंदा, पांच और छह में नौ नौ फंदे, सात और आठ नंबर में ग्यारह ग्यारह फंदे, नौ और दस नंबर में हमने तेरह तेरह फंदे डालने। अब कितने कितने फंदे हमें छोड़ने हैं, देखिए पांच नंबर में हमें दो फंदा पहले बुनना है, फिर नेक्स्ट फंदे में हम नेट डाल देंगे, फिर उसके बाद वाले में भी नेट डालेंगे, बाद में हमारा एक फंदा बचेगा उसे हम बुन लेंगे। इसी तरह से हमें एक और दो नंबर में भी करना है। अब देखिए यहाँ पे तीन और चार नंबर का मैंने जैसे यहाँ पे किया है, तीन फंदा बुना है, चौथे फंदे में नेट डाल दी है, फिर पांचवें फंदे में नेट डाली आपको करना है। और यहाँ पे देखिए पांच और छह नंबर में आपको क्या करना है, नौ फंदा हम डालेंगे, जिसमें से चार फंदा हम बुनेंगे, पांचवें फंदे में हम नेट डाल देंगे और छठे फंदे में हम नेट डालेंगे। उसके बाद सात और आठ नंबर में हमें क्या करना है, ग्यारह फंदा हम डालेंगे, जिसमें से हम पांच फंदा पहले बुनेंगे, उसके बाद छठे फंदे में नेट डाल देंगे और सातवें फंदे में नेट डाल देंगे, बचे हुए फंदे को हम बुन लेंगे। उसके बाद देखें नौ और दस नंबर में हमने क्या करना है, तेरह फंदा हम डालेंगे, जिसमें से हम छह फंदा पहले बुनेंगे, सातवें फंदे में नेट डालेंगे, फिर आठवें फंदे में नेट डाल देंगे, फिर बचे हुए फंदे को हम उल्टा उल्टा बुन देंगे। इस तरह से मैंने एक सिलाई आपकी क्लियर कर दी है। आपकी एक सिलाई बस बनने की देर है, उसके बाद वाली सिलाई आपकी अपने आप बनती चली जाएगी। एक एक फंदा आपका इसी तरह से बढ़ता चला जाएगा। उसके बाद देखिए आपको क्या करना है, इतना काम करने के बाद मैंने यहाँ पे चालीस सिलाइयां सेम तरीके से बुनी। ये देखिए चालीस सिलाइयां बुनी है। आपको जीरो साइज में चौबीस सिलाइयां बुननी है, एक नंबर में अट्ठाईस, दो नंबर में बत्तीस, तीन नंबर में छत्तीस, चार नंबर में चालीस, पांच नंबर में चौवालीस, छह नंबर में अड़तालीस, सात नंबर में बावन, आठ नंबर में छप्पन, नौ नंबर में साठ और दस नंबर में चौसठ सिलाइयां बुननी है। इतनी सिलाइयां बुनने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे हमने दो सिलाई सिर्फ उल्टा उल्टा बुना है, तो आपको सभी साइजेस में करना है, दो सिलाई हम सिर्फ उल्टा उल्टा बुनेंगे। दो सिलाई उल्टा उल्टा बुनने के बाद जैसे मैंने इसे तीन भाग में डिवाइड किया है, तीन तीन फंदे गिन के, वैसे ही आप भी तीन भाग में डिवाइड करके बीच वाला हिस्सा आप घटा दें और इधर वाला बुन लेंगे, इधर वाला बुन लेंगे। इतना करने के बाद देखिए हमने यहाँ पे एक दो तीन चार, टोटल चार पैटर्न बनाए हैं। यहाँ से हमारी देखिए ये एक दो तीन और चार, चार लाइनें आई हैं। हमने इधर चार पैटर्न और इधर भी चार पैटर्न बनाया है। तो देखिए आपको जीरो साइज में यहाँ पे सिर्फ दो पैटर्न बनाना है। एक और दो नंबर में तीन तीन पैटर्न बना लें, तीन और चार नंबर में चार चार पैटर्न बना लें, जैसे कि हमने यहाँ पे बनाया हुआ है। पांच और छह नंबर में आप पांच पांच पैटर्न बना लें, सात और आठ नंबर में आप छह छह पैटर्न बना लें और नौ और दस नंबर में आप सात सात पैटर्न बना लें। आपका ये बन के कंप्लीट हो जाएगा बहुत आसान तरीके से।
ये देखिए, ये इस तरह से आया हुआ है। अब मैंने यहाँ पे टू एम एम में क्रोशिया हुक ली हुई है। मैं इसकी हेल्प से थोड़ी सी आउटलाइन करूंगी जो कि बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसी तरह से छोड़ सकते हैं। और क्रोशिया हुक चलाने में कोई दिक्कत नहीं होती, बहुत ईजी है, मैं आपको करके दिखाती हूँ। ये देखें, यहाँ कहीं से भी हम अपनी हुक को इस तरह से फंसाएंगे और फंसाने के बाद हम अपना ये दूसरा कलर ले लेंगे। ये देखिए, इस तरह से मैंने ये पिंक कलर लिया है और इसे हम यहाँ ऐसे करके निकालेंगे। ये हमने फंदे को निकाला, ये देखिए, और निकालने के बाद हमने यहाँ पे ये एक चेन बनाई। एक चेन बनाने के बाद हम यहाँ आगे डालेंगे थोड़ी दूर, फंदे को निकाला पीछे से और हमने यहाँ पे सिंगल क्रोशिया बुन दी। फिर हमने नेक्स्ट चेन में डाला, फंदे को निकाला, सिंगल क्रोशिया बुन दी। फिर हमने यहाँ अगली चेन में डाला, यहाँ से फंदे को निकाला, सिंगल क्रोशिया बुन दी। ये देखिए, यहाँ पे हमारी आउटलाइन होती चली जा रही है, ये इस तरह से। अगर आप यहाँ पे सिलाई से आउटलाइन करना चाहते हैं तो लास्ट वाली हम जो लास्ट सिलाई यहाँ पे उल्टा उल्टा बुनेंगे वो वाली सिलाई आप एक दूसरे कलर से बुन लें और लास्ट में आप दूसरे कलर से इसे घटा लें। ये देखें, ये इस तरह से मैं सिंगल क्रोशिया बनाते हुए ऊपर तक आऊँगी, यहाँ से लेके यहाँ तक। चलिए बनाती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए, हमने यहाँ पे पूरी सीधाई में एकदम बना दिया है। अब यहाँ पे हम इसे हमें देखिए मोड़ना है। जब हम मोड़ेंगे तो यहाँ सेम जगह डाल के हम एक बार और बनाएंगे। ये देखिए, ये हमने बनाया और उसके बाद हम यहाँ पे बनाते चले जाएंगे। जब भी मोड़ना हो आपको तो आप एक ही जगह डाल के दो बार बना लें सिंगल क्रोशिया। ये इस तरह से हम बुनेंगे इसे। ये देखिए, ये ऐसे करके। अगर आपको इस तरह से सिंगल क्रोशिया नहीं बनानी आती है तो इसकी जगह पे आप लेस भी अटैच कर सकती हैं, बहुत आसानी से जगह। अब देखिए, यहाँ से भी हमें मोड़ना है तो यहाँ पे फिर से हम इस तरह से एक बार सिंगल क्रोशिया बना लेंगे सेम जगह डाल के, और फिर यहाँ पे हमें सभी चेन में एक एक बार बनाते हुए आना है। ये देखें, ये इस तरह से हम इसे बुनते हुए यहाँ से यहाँ आएंगे, फिर यहाँ से यहाँ, और फिर यहाँ से यहाँ, और यहाँ से यहाँ, इस तरह हम बुन लेंगे। चलिए बुन लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए, हमने यहाँ पे ये इतनी दूर बना दिया, यहाँ से यहाँ, फिर यहाँ से यहाँ, फिर ये यहाँ से यहाँ तक। अब हम यहाँ पे दूसरी तरह से बनाएंगे। देखिए किस तरह से हमें बनाना है। इधर सबसे पहले तो हमें यहाँ पे मोड़ना है, तो मोड़ने के लिए सेम जगह डाल के हमने एक बार सिंगल क्रोशिया बना दी। इस तरह से करने के बाद हमें क्या करना है, ऐसे करेंगे, सेम जगह डालेंगे, फंदे को निकाला और देखें तीनों फंदे को हमने एक साथ बुन दिया। फिर हमने इस तरह से किया, यहाँ सेम जगह डालेंगे, फंदे को निकाला, तीनों फंदे को एक साथ बुन दिया। फिर हमने इस तरह से किया, सेम जगह डालेंगे, फंदे को निकाला, तीनों फंदे को एक साथ बुन दिया। अब इसे देखिए हम यहाँ पे थोड़ी दूर आगे इस तरह से स्लिप स्टिच से ज्वाइंट कर लेंगे। ज्वाइंट करने के बाद देखिए हमें एक, दो, तीन तीन हमने चेन बनाई। तीन चेन बनाने के बाद हमें क्या करना है, इस तरह से करना है, सेम जगह पे डालेंगे, फंदे को निकालेंगे और तीन फंदे हैं, तीनों को हमने एक साथ बुन दिया। फिर हमने इस तरह से किया, यहाँ सेम जगह पे डालेंगे, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, तीनों को हमने एक साथ बुन दिया। फिर हमने इस तरह से किया, सेम जगह डालेंगे, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, तीनों को एक साथ हमने बुन दिया। अब बुनने के बाद देखिए यहाँ पे हम थोड़ी दूर आके इस तरह से इसे ज्वाइंट कर देंगे। ये ऐसे करके हमारा अब डिज़ाइन आएगा यहाँ पे। फिर हमें देखिए एक दो तीन, तीन चेन बनाई, इस तरह से करेंगे, सेम जगह डालेंगे, तीन फंदे हैं, तीनों को हमने एक साथ उतार दिया। इसे हम हाफ डबल क्रोशिया बोलते हैं। ये देखें इस तरह से तीनों फंदे को एक साथ उतार दिया। फिर हमने इस तरह से किया, यहाँ तीनों फंदे को एक साथ उतार दिया, ये इस तरह से। फिर यहाँ पे हम इसे थोड़ी दूर आके इस तरह से ज्वाइंट करेंगे। ये देखें ऐसे करके हमें यहाँ पे पूरे पे बनाना है। यहाँ से हम बनाते हुए पूरा यहाँ से यहाँ तक आएंगे। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे आपको दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे ये आउटलाइन करने के बाद यहाँ पे चिट चैट बटन लगा दिया और यहाँ पे एक हमने इस तरह से क्रोशिया से बना के लगा दिया। ये चिट चैट बटन हमारी यहाँ पे इस तरह से बंद हो जाएगी। ये देखिए ये ऐसे हम बंद कर लेंगे तो ये हमारी ड्रेस यहाँ पे रेडी हो गई। आप देखिए हमने एकदम सिंपल और आसान तरीके से सिलाई की हेल्प से इसे बना दिया है। आप यहाँ पे आउटलाइन की जगह आप लेस लगा लें, बहुत ही खूबसूरत लगेगा और बैक से इस तरह का लुक आएगा। तो चलिए मैं आपको कान्हा जी को पहना के दिखा देती हूँ। ये रहे हमारे चार नंबर के कान्हा जी और ये पाँच नंबर को भी आ जा रही है, मैंने चेक करके देखा है, मेरे पास सभी साइज के कान्हा जी लोग हैं, बट पाँच नंबर को थोड़ी सी छोटी आ रही है नीचे से इसकी लंबाई। देखिए ये इस तरह से इन्हें सेट हो जाएगी और यहाँ पे हम इसे इस तरह से चिट चैट बटन बंद कर देंगे। ये, ये वाली भी बंद कर देते हैं, ये हमने बंद कर दिया। आप देखिए कितने अच्छे से इन्हें सेट आ गई है और पीछे से भी पूरा कवर है। ये देखिए ये इस तरह से, तो आप बहुत आसानी से इसे बना सकते हैं। आपने देखा इसे बनाना कितना इजी था और मेजरमेंट चार्ट पे आप इजीली भरोसा कर सकते हैं क्योंकि मेरे पास सभी साइज के कान्हा जी लोग हैं। तो आशा करती हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, चैनल को भी सब्सक्राइब करिए, साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिए जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।